नमस्कार, आज हैराबाद सिटी पुलीस साउ जोन टास्क पोर्स के तरफ से एक इंटर स्टेट फ्रेग इंडियन करेंसी नोट राकेट गैंग का अरेस्ट हुआ यह इंटर स्टेट फ्रेग करेंसी गैंग में जो दो लोग अभी अरेस्ट हुए हैं उनके पास से 3.98 लाग का फ्रेग इंडियन करेंसी नोट और इन टू वीलर बनामत वा इस गैंग का गैंग लीडर मुहम्मद गाउस जो बाउंग गाउस के नाम से जाना जाता है इस गैंग में तीसरा मेंबर जो अभी एबसकोंडिंग है फराव है अमीनुर रह्मान एलियस बग्डू और इसका रावडी शीट नाइटी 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 वन में ओपन हुआ था 1991 में इसके उपर बहुर सारे केस थे और उसमें possession of bomb और terrorist and disruptive activities आप ताड़ा उसके ताहल भी इसको रेस्ट किया गया था 2011 में ये fake Indian currency note के illegal activities में आया और उसके उपर 12 cases in Hyderabad City and one case in Vijaywara and Vishakha Patnam में registered हुआ आखिर में ये चार्विनार police station में 2016 में arrest हुआ था जेल में इसकी मुलाकात Aminul Rahman alias Bablu of Malda से हुआ और उसके बाद इसका फिर arrest हुआ था भावावावी पुरम police station limit और विजावारा और वाइजक four town police station limit जेल से बेल पर निकालने के बाद 12th January 1919 को ये immediately gauss से मिला और अपना पुराना contact Aminul Rahman जो की main supplier था दो साल से उसे मिलने के लिए राजमंट्री सेंटरल जेल में गया वहाँ वो मुलाकात सूरच शेक से किया जो की native of Malda और poor accused है गाउस के साथ और वहाँ से phone number of Aminul Rahman alias Bablu का लिया नंबर लेने के बाद वो FICN का डील के लिए अपना तयारी शुरू किया बबलू 4 लाख वर्थ FICN अपने trusted aid रभियूल शेक के मारफ़त भिजवाया था रभियूल शेक इसके पहले फलकनुमा police station limit में 2015 में जब वो एक juvenile था उस समय इसका अरेस्ट हुआ आज 15 फेब्वरी को जब ये दोनों गौस और रभियूल शेक एक्सचेंज कर रहे थे FICN इन हशामाबाद area अंडर चंदरायन गुट्टा police station limit उसी वक्त information के हिसाब से south zone task force और चंदरायन गुट्टा police मिलकर ये लोगो एप्रिहंड किये इसका जो प्राइम अक्यूज है मिनूर रह्मान इलियस बगलू उसका जो विलेज है कृष्णापूर वो विलेज बगलादेश और इंडिया के बिलकुल बॉडर पर है और इसका regular touch बगला information, quality of paper और fluorescent threat ये सब सब इसमें काफी close है original note से इसलिए ये लगबख high quality FICL इसको कहा जा सकता है इस पूरे activities में जो हमारे police department के तरफ से अच्छा काम हुआ उसमें हमारे additional DCP task force S. चातने कुमार और उनके साथ भवानी नगर के police force और जिसमें हमारे inspector के मनु मोहन देडी, S. एन स्री साइलम, केर प्रसाद वर्मा, मुहमर थट्यू दीन, वीन अरेंदर और चंद्राय कुटा police station के पूरे staff काफी अच्छा काम किये और हमारे तरफ से उसकों सभी को hearty congratulations